नमस्कार, शंभल ग्राम में आपका स्वागत है। चलिए मैं आपको, मेरा गैरेज है ये, मैं आपको अपनी गौशाला दिखाता हूँ। यह सिटी के अंदर आता है, यही एक ऐसा ग्राम है जो सिटी के अंदर आता है। यह हम, यहाँ हमारी गौ माताएँ बैठी हैं। शंभल ग्राम का अर्थ है शंभू जी का ग्राम, जहाँ शंभू जी विराजमान होते हैं, जहाँ नंदी की सेवा होती है। जहाँ नंदी नहीं है वहाँ भोलेनाथ नहीं होते। ये नंदी महाराज है, इनका नाम है ढोलक। ढोलक। ये हमारे शेरू हैं, इनका नाम है कालू, इसका नाम है ब्लू। ब्लू कैसे हो बेटा, खाना हो गया ना? अभी और देंगे खाना, ठीक है। ये गार्ड करते हैं। <laughs> ऐसे गार्ड मैं ही हूँ यहाँ पर। मैं कभी यहाँ सोता हूँ इनके बीच, कभी वहाँ अंदर सोता हूँ, वो टेंट दिख रहा ना वहाँ पर। ये दो मेरे बेड है जहाँ मैं स्विच करता रहता हूँ कहाँ सोना है। ये देवस्थान है भोलेनाथ का। यहाँ ये 230-40 वर्ष पुराना देवस्थान। ओम श्री जगत चक्षु स्वरूपी सूर्य नारायणाय नमः। ओम श्री जगत चक्षु स्वरूपी चंद्र नारायणाय नमः। शिवरात्रि लगने वाली है कुछ समय में। ये गज्जू श्री महाराज बैठे हैं नंदी, ये दूसरे नंदी हैं। एक नंदी यहाँ है, उनसे बड़े नंदी वहाँ हैं। 816 किलो वजन है उनका, अलग रखना पड़ता है। एक बार दोनों भिड़ गए थे तो बड़ी मुश्किल से मैंने इनको अलग किया था। आ, अभी सब अंदर हो गए। यहाँ कुल 28 हैं, बाकी खेत पर है। यहाँ मैंने 28 ला कर रखे हैं। ये हमारा, ये हमारी जगह है, शंकर नगर के अंदर आता है ये Nagpur. ये नाग नदी है, ये नाग नदी है, ये नाग नदी है। जहाँ नाग वहाँ भोलेनाथ, जहाँ भोलेनाथ वहाँ नाग। यहाँ से नदी जाती है, अभी अंधेरा है, दिखेगा नहीं। यहाँ हमने कुछ जानकारी डाल रखी है देसी गौ माता और जर्सी जो अंग्रेज, जो ब्रिटिश यूएस ने बनाई है। ये जो दिख रही है ना, ये सब ब्रिटेन यूएस ने विकसित की गई है। दिखते गाय जैसे पर गाय नहीं है। एक ही पहचान होती है, हम इनमें कोंड होना चाहिए। दिख रहा है, ये हमारी देसी गौ माता है, कोंड होता है। ये है बाहर की नस्ल, जर्सी एनिमल कहा जाता है इन्हें। यह है देसी गिर काऊ।
गौ, जिसे आप कह सकते हो। कोंड में, यानी हम्प में विराजमान होते हैं भोलेनाथ के रुद्र अवतार। मस्तक में होते हैं भोलेनाथ बैठे हुए हैं। ऐसे तैंतीस कोटि देवता है। कोटि का अर्थ यानी प्रकार। तैंतीस प्रकार के देव होते हैं। ये हमारे कुछ देसी नस्लें हैं। इनकी जानकारी हमने यहाँ डाली है। ये हमारे देवस्थान का नाम है श्री बिल्वोदकेश्वर महादेव देवस्थान। गौनंद सेवा धाम द्वारा लोक कल्याण के लिए जारी। Shambhal Gram तीन सौ इकसठ शंकर नगर। एड्रेस बता दिया मैंने आपको। तो अगर कोई पूछता है और अगर किसी डाउट होता है, उसे पकड़ के यहाँ लाए। सारा डाउट क्लियर कर दूँगा मैं। एनीवेज यू आर welcome ये है भोली माँ, बैठी हुई है, गाबन है, साढ़े छः महीने। और सुबह साढ़े छः बजे दूध निक, निकालता हूँ मैं। मेरे साथ एक काका हैं, वो मुझे मदद करते हैं, मैं उनको मदद करता हूँ। यहाँ बछड़े हैं, सुंदर प्यारे प्यारे छोटे छोटे। ये सब अभी आराम कर रहे हैं। ये हरियाणवी नस्ल है, ये साहीवाल है और ये हरियाणवी है, बैठी हुई है जो। इसका नाम गौरी है। गौरी! हम्म ये है इनका चारा। <laughs> ये करीब दस दिन का है, दस दिन का चारा है करीब। सोलह सौ किलो है। परसों ही आया है। यहाँ मैं रहता हूँ, कभी यहाँ सोता हूँ, कभी वहाँ सोता हूँ। तो ये था मेरा थोड़ा छोटा सा परिचय। मिलते हैं। हरिओम।